पूरी दुनिया की नजर आपके भारत पर है आप भी सोच रहे होंगे आखिर ये कैसे हो रहा है ये किस ने किया है साथियों ये मैंने नहीं किया है ये मोदी ने नहीं किया है भारत में हो रही इस प्रगति का सबसे बड़ा कारण है भारत का आत्म विश्वास एक सो चारीस करोड़ भारत वासियों का आत्म विश्वास इतना ही नहीं इसके अलावा भी अमेरिका के दो और शहरों में भारतिय कॉंसुलिट खोले जाएंगे अब मैं जानता हूँ आपकी चिठिया सुरू हो जाएगे हमारी यहां हो हमारी यहां हो देखे शुरू हो गया आप लोग पक्का कर लीजिए आपकी जरूरतों को देखते भिए भारत इस साल और सियेटल में एक नया कॉंसुलेट खोलने जा रहा है इतना ही नहीं इसके अलावा भी अमेरिका के दो और शहरों में भारतिय कॉंसुलेट खोले जाएंगे अब मैं जानता हूँ आपकी चिठिया सुरू हो जाएगे हमारी याँ हो हमारी याँ हो देखे शुरू हो गया आप लोग पक्का कर लीजिए और और एक बात अच्छा ये भी है कि अब अमदाबाद और बैंगलूरू में भी अमेरिका के नए कॉंसुलेट खुलने जा रहे हैं साथियों आप मैंसे बहुत से लोगों की एच वन बी वीजा के रिन्यू को लेकर भी लंबे अर्से से एक डिमांड थी अब ये निर्ने लिया गया है कि एच वन बी वीजा को रिन्यू करने के लिए आपको अमेरिका से बाहर नहीं जाना पड़ेगा अमेरिका मैं रहते हुए ही अब ये वीजा रिन्यू हो जाएगा इस बात की कुई खुशी है अमेरिकी सरकार ने भारत की सो से ज़्यादा एंटिक्विटीज पुरानी मुर्तियां चीज़े जो हमारे यह से छोरी हुई थी ना सो से अधिक उसे लोटाने का फैसला लिया है ये पुरातन वस्तों ये बर्षों पहले कुछ सही रास्ते से आई होगी कुछ गलत रास्ते से आई होगी अलग अलग तरीकों से अंतरास्तिय बाजार पे पहुँच गई थी इन अित्यासिक वस्तों को लोटाने के लिए मैं अमेरिकी सरकार का विशेश रुप से आभार व्यक्तर करता हूँ क्या पतृब झाले क्या है